यह देखी funniest मैंने आने यह कि इस तरह कि यह गाट लिए मैंने इस पर ऐसे यह देखे चार इधर से और पांच इधर से मतलब कि इसकी चूराई है चार लंबाई है पांच फांच एffen 초ाई चार इंच लंबाई पांच इंच अइसे मैंने सारी पट्टी काट य глаз अपूलगे करना है हम इस तरह से फोल्ड करना ओ को न onc प चूडाई आय में ऐसको एक वार एसे फोल्ड करेंगें द्याँ से सेczęदस आफ देखिये कि इस तरह से इस तरह से यह देखिए और इस पे भी आम इस तरह की सिलाई लगा देंगे इस पहले इसको एक या ज़ागे में जोयंट करते जाएंगे फिर हम बाद में इनको कट कर लेंगे फूल जो में बन रहा है यह देखिए इस तरह से इसको इस तरह से फोल्ड करके और ऐसे रखके हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं यह देखिए आप छोटे-छोटे टुकड़ों से भी इसको बना सकते हैं आपको कोई साड़ी वगैरा काटने की जरूरत नहीं है आपके पास छोटे-छोटे टुकड़े पड़े हो आप उनी से इस डोर्मेट को बना सकते हैं तो देखिए इसको हम फोल्ड करते जाएंगे और इस तरह से ऐसे हम जो मैंने सारी है चोटी-चोटी यह पट्टी काट के रखे हैं को हम इसी तरह से चिलते जाएंगे तो देखी फिर्म्स ऐसे ही मैंने यह बहुत सारी यह पट्टी में सिलके रखी है तो रख पट्टियों को फिर अब क्या करेंगे एक फूल को हम थोड़ा चाट देंगे ताकि यह देखने में भी अच्छे लगें यह देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा चाटते जाएंगे और इस तरह से हम इनको निकालते जाएंगे यह देखिए फूल बनके एकदम तयार हैं ऐसे ही हमें डेर सारे फूल बनाने हैं से तो इसको भी कट लेंगे और इसकी किनारी है इसको हम इस तरह से निकाल लेंगी यह देंट इस तरह कि हम सारे फूलétait- मैं एक बोरे ली तुसमे हमने गोली इसरकल काटली रहा था उसके बाद यहां पर दीखिए मैंने इस तरह से darf Лएएए dignity कर दितर इसे किनारी है इन में लिए पेसे किनारी है और दॉरppen रागा रहते हैं में बौन शिक्रड़ चौनों में नों जैंव्छ आपने कृष जो सकते हैं इनमें हम आपको यह दिखाते हैं कि हम किस तरह से इस पायदान को बनाएंगे यहां तक यह एक खाना यहां से यहां तक है और यह एक फूल Summen ने चुटा हुआ ह i Casey इंदर चूटा scor grave और यह भी बना हुआ है तो दिखिए यही फूल लगे हैं सिर्फ कलर में ने चेंज किया है तो एक सरकल में जो मेरा यहां पर यह सरकल बना हुआ है इस तरह से यह देखिए यह देखिए चौकोर मैंने यहां पर जो चार हिससे इसके किया है एक हिससे में हम यह वाले फूल लगाएंगे यह देखिए यहां से इसक करें दूसरा फूल लेंगे यहीं से रखंगे हम अ हुक्षा थीर की फिर्ण्स तीसरा फूल यहां पे लेंगे और यहीं से हम इसको भी रखेंगे इस तरह से और इसमें सिलाई लगाएंगे और अपिस सोई धागे की मद्द से भी बना सकते हैं अगर आपके पास सिलाई मूसी नहीं है तो आप इस तरीके से चिलते जाएं प्रहुत है जिनको बिल्कुल भी बनाना नहीं आता वह भी इसको आसानी से बना लेंगे यह देखी तो यहां प क्षूल लगा लिए हैं 2 3 4 5 5 प्वूल गा लिए हैं और 4 से 5 फूल लगा लेंगे तो मैंने इस गोल्ले में जो मैंने एक इसका गोल्ले में कैसाा लिया है यह देखे असानी बहुत आसान तरीका है इसको बनाना आप बिल्कुल आसानी से इसको बनाते जाएंगे आप यहां पर देखिए इस तरह से हम एक फूल अंदर की तरफ फसा के और बिल्कुल बरावर पर यहां पर लगाएंगे ताकि यह देखने में भी अच्छा लगे इसको हम इस तरह से ऐसे गुमा लेंगे यहीं से और थोड़ी से हम सिलाई लगाएंगे यह देखिए अब आपको दिखा देते एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस फूल यहां पर लगे हैं इसको यहीं से मैंने गुमा लिया है दूसरा फूल लेंगे और इसी गोल कर देखें इस तरह से लगाएं अब जो जगे है यह खाली दिख रहे हैं इस तरह से ऐसे यह जगया खाली है तो आशी थोड़ा नीचे लगाना यह देखें यहां पर कि इस तरह से यहां पर फसा देंगे यह देखें दूसरा फूल लेगे फिर इसको भी हम जहां यह जगह खाली दिखती है वहीं पर हम इस तरीके से इसको जोएंट करते जाएंगे आप इसको सुई धागे की मदद से भी बना सकते हैं यह जो पैन का निसान है इसी के बरावर पे ही हमें सिर्फ इतने ही फूल ऐसे ही लगाने हैं एक जैसे मैंने पहली लाइन में दस फूल लगाए तो अब की वार में यहां पे नौ फूल हो जाएंगे फिर उसके बाद आट हो अइस को फिर घुमा लेंगे इस तरीके से देखिए यह दिक हैं अ bowling मेले फिर फिर नो लगाएंगे फिर आप की वार आट हैं घुर गएंगे तो जब ऐसे आप लगाएंगे यह देखिए मैं 16 ऑ पे कम होता जाएगा सकता यहां पर यह इस तारह की तरह की कली बनेगे यह देखिए अब तीसरी लाइन में हम साथ खूल लगाएंगे देखिए यह देखिए फ्रंट्स मैंने यहाँ पे सबसे पहले दस खूल लगाए थे फिर नो लगाए आठ साथ छे इस तरीके से यहाँ से ऐसे लगाए ज्यादा फिर कम फिर कम फिर कम ऐसे करके इस तरह भी मैंने पहले दस लगाए फिर नो आठ साथ छे इस तरह से देखिए तीनो कली मैं मैंने यह आपको कली तो समझ में आ रही होंगी ना फ्रेंट्स यह यहां से यहां तक एक कली अभी खाली है बिल्कुल अभी यह बनीगी यह पैंसे मैंने निसान लगा दिये थे मतलब कि जितना बड़ा पैरदान बनाना चाहें इतना गोल सरकल काटने के बाद उसमें चार खार। एक, दो, तीन, चार, चार खाने में वैंना इसकी किनारी अभी इस तरह से बनाई हुई है किनारं किनारे पर मैंने ये इस तरह से सिलाई की एफरन्स अभ यहां पर एक खाना ये अभी रह गया है इसको भी हम इसी तरह से पहले 10, 9, 8, 7, 6 इस तरीके से हम इसमें लगा लेंगे तो मैंने देखिए कितने लगाई हैं फूल 1, 2, 3, 4, 5, 6 मैंने यहां पर 6 लाइन लगा लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 और यहां पर भी हम 6 लाइन लगा लेंगे तो इसी के बराबर यह एकदम गोल बीच मस रह जाएगा और यहां पर भी हम बना लेंगे तो इसको भी हम बना लेते हैं इसमें कोई दूसरा कलर भर के ऐसे ही आप चाहें तो इसको एक ही कलर से पूरा डॉर्मिट बना सकते हैं कौब यह प्रुश काटे हैं मैं अब गोला इसको लगाई हैं को भी हम कुछ लाईसे पड़े हैं . तो आप इसको ब्लाउज के पीसे से भी बना सकते हैं मैंने यह रिओं पर भीह बपार हम सब्सक्तुतौर पर बराबर के पीस ही लिए हैं तो अब हम यहां पर भी छेलाईने इसी तरह से लगा लेते हैं जिस तरह से मैंने यह लगाई है उसके बाद जो बीच का रह जाएगा वो आपको हम फिर दिखाएंगे लोगों को दिखाया था कि इसका एक भाग रह गया था उसको भी सिल लिया फिर हमने अब एक ही कलर से पूरे में गोलाई से इसको सिलेंगे जैसे मैंने इसको सिला है बैसे आप हम यहां से लगा लगा के एक फूल को और पूरे में गोलाई में इसको सिलते जाएंगे सिल लेत कपड़ा है जो इसको हम कट कर देंगे और उसके बाद यहां पर हमें एक गोल कपड़ा काटना है कोई भी कपड़ा लेंगे हम यहां पर गोल काट के पर बीच में जो होल है उसको हम इस दूसरे कपड़े से गोल आकार में काट लेंगे और उसको इस रखके बीच में और चार लगा देंगे तो होल यह बंद हो जाएगा पूरा डॉर्मिट बंके कंप्लीट हो जाएगा आप देख सकते हैं मैंने आप भी बीच में कपड़े को गोल सिल दिया है अच्छे से और आप देख सकते हैं पायदान बनके तैयार है और आप इसको पुराने कप्ड़ों से बना स कीजिए मेरी वीडियो को सेयर कीजिए ठैंक ए